हेलो गाइज दिस इस रॉनिप फ्रॉम माफ्या सांड सिता मड़ी आज का ये वीडियो एटी आई प्रो के मिक्सर के उपर होने वाला है जिसका मॉडल लंगर है के एले सोला ये एक सोला चैनल का मिक्सर है आज का ये जो वीडियो है ये खास इसमें दिये गया दो इफेक्ट के उपर होने वाला है हम आपको टेश्ट करके बताएंगे कि कौन से नंबर पर डिले अच्छा आ रहा है और रिवर्ब कौन से नंबर पर अच्छा आएगा आपको और एफेक्ट वन में हम आपको डिले डाल कर दिखाएंगे और एफेक्ट टू में हम आपको रिवर्ब ड बताएंगे इसमें सबसे पहले आपको सबसे उपर गेन का वालूम मिल जाता है उसके बाद आपको हाई फ्रकुइंसी का ट्रेवल जिसको बोलते हैं यह मिड का है दो सेक्सम उसके नीचे आपको लो का वालूम मिल जाएगा बेस जिसे कंट्रोल करते हैं उसके नीचे एक दो और उसके नीचे effect 2 का नव मिल जाता है volume, उसके नीचे आपको left right pan का, ये आपको particular channel को mute करने के लिए, हर एक channel में ये एक switch दिया गया होगा, यहाँ आपको PFL का switch मिल जाता है, ये left right का switch मिल जाता है, ये group का है, one two का, three four का, और ये आपका slide मिल जाता है, इस mixer में ये चीज काफ Aux 1 और Aux 2 के लिए आपको pre-post का switch दिया गया होगा है, प्रतेक दो Aux पे आपको एक pre-post का switch मिल जाता है, एक और दो के लिए यहाँ पे एक switch है, फिर तीन और चाड़ के लिए एक switch यहाँ पे दिया गया है, और पांच और शे के लिए भी आपको एक switch यहाँ पे दिया गया यह switch से आप अगर monitor का output करते है और आप चाहते है कि this monitor को अगर हम इस slide पे लेना तो आप वो pre-post के Smart यूज को यूज करके आप इसे स्लाइट पर यूज कर सकते हैं ऐसे ही सेम आपको सेम फंक्शन एक से सोलर चैनल तक मिल जाता है इसके बाद जो हमारा श्रिक्षन है वो यहां एसे- Vielen फिर लेकर 99 एफ़ेक्ट मिल जाता है और एसे-फ़ेक्षरा को का परतीः चैनल आपको कि अधाले पर इसे-फ़ेक्षरा कर करने के लिए तो के शुंद लेकर टोनमें करें है परचे-फी करके स्थ्यित BACK बैक पैनल का डीटेल बताते हैं कि आपको इसमें बैक पैनल में क्या-क्या देखना को मिल जाता है सबसे पहले आपको यहां पर पावर कॉड लगाने के लिए और इसका पावर स्विच मिल जाता है यहां से आप XLR और P38 दोनों का उट्पुट दिया गया है उसके अलावा आपको Aux का उट्पुट है 1,2,3,4,5,6,6 आपको Aux आउट भूट मिल जाता है उसके अलावा आपको चार ग्रूप का भी आउट्पुट मिल जाता है ग्रूप 1, ग्रूप 2, ग्रूप 3, ग्रूप 4 उसके अलावा आपको यहाँ पे देख सकते हैं यह इस्टूडियो चैनल होता है जैसे अगर आप कोई भी recording या mobile से जो भी गाना बजाना चाहते हैं तो आप इस चैनल का यूज़ करें 13, 14 और 15, 16 के लिए इसके लावा आपको यहाँ पे एक से लेकर 12 तक माइक इन्पूट का और लाइन इन्पूट का दोनों इसमें दिया है इसमें आप XLR भी पीन लगा सकते हैं और P38 भी पीन लगा सकते हैं चलिए आप हम आपको इसमें दिये गए दो इफेक्ट के उपर टेस्ट करके वीडियो बताते हैं हमने इफेक्ट 1 पे 58 नंबर का डिले डाला हुआ है और एफेक्ट 2 पे हमने 4 नंबर का रिवर्ब डाला हुआ है अब हम आपको इसका टेस्ट करके बताते हैं और आप भी बताएं कि इसका डेले और इफेक्ट आपको और शीव Muytheug का का रिस्पॉंस का रहा है यह मिक्षर अपने बजट में काफी ही अच्छा मिक्षर है हमने अभी बहुत जगह इसे दिया है और फिटबैक भी लिया है कस्टमर से काफी अच्छा रिस्पॉंस इसका निल रहा है हर जगह से अगर आप भी यह पर्चेश करना चाहते हैं तो आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं माफिया साउंड सिता मठी अब हम आपको माईग का टेस्ट करके और दौनों एफेक्ट का टेस्ट करके बताते हैं कि आपको इसमें कैसा इफेक्ट आ रहा है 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 जीक वान टू हलू है जैसा कि आप देख रहे हैं अभी हमारा जो वाइस आ रहा है वो बिल्कुल ड्राइब इसमें कोई भी इफेक्ट का यूज नहीं किया गया है इस एफेक्स वान और एफेक्स टू दोनों का स्लाइड बिल्कुल नीचे है अब जैसे ही हम एफेक्स वान में हमने डिले डाला हुए है और एफेक्स टू में हमने रिवर्व डाला है अब जैसे हम एफेक्स वान का यहां से स्लाइड बढ़ाएंगे आपको हमारे वाइस में दिले फिल होने लगेगा चलिए देखते हैं है यह वाद है लुट अब देख रहे हैं आप हमारे वाइस में आपको डिले दिख रहा है एसे ही करके हमने FX2 पे लिए डाला है है अब देखिए जैसे ही हम अपने FX2 का वॉल्म स्लाइड ऊपर करेंगे आपको वाइस by m आप अपने इसमें ऑफ यूज करेंगे और हम इपस टू जैसे ही फ्यर्ट स्लाइड ऊपर करेंगे आपको हमारे वाइस में डिले भी फील होने लगेगा है जिससे आप इसमें जो 99 इफेक्ट दिया गया है उसको आप डाउन से चेंज कर सकते हैं और इसको पूस करने के बाद इसका रेशियो घटा और बढ़ा सकते हैं जैसे हम आपको दिखाते हैं जैसे अभी जो डिले आ रहा हम इसको अगर हम चाहें इसका रेशियो बढ़ाने का यहां से बढ़ा मुला सकते हैं और काफी कस्टमर्ट को हमने दिया भी है उनसे हमने रिवीव भी लिया है काफी अच्छा रिस्पॉंस है मार्केट में अगर आप यह पर्चेश करना चाहते हैं तो आप हमारे दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमारा शॉप माफिया साउंड सितामडी बिहार मे पड़ता है आप वहां कॉंटेक्ट करके आप यह मंगवा सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें कॉमेंट करें और शेयर करें थैंक्यू झाल